नमस्कार जम्मू समवाद में आपता स्वागत है और मैं हूँ ललित खजुरिया G.A.D. एक बार फिर सवालों के घेरे में है सवाल इस तरह के उठ रहे हैं कि जम्मू कश्मी स्टेट बोर्ड में पोस्ट निकाली जाती है चीर्मेंड की लेकिन जब उस पोस्ट को फिल करने की बारी आती है तो फिर वीना पंडित जाती का की नाम सामने लाया जाता है और उन्हें एक्स्टेंशन दी जाती है सवाल यह है कि अगर आपने वीना पंडित जो की रिटायर होगे से अगर उनी को एक्स्टेंशन देनी थी तो फिर ये पोस्ट क्यों आपने अर्वर्टाइज की क्या ये सिर्फ आंखों में धूल जूंपने के लिए किया गया या फिर ये कहा जाए कि जम्मू कश्मीर में अब नौकरिया उन्ही को मिलेंगी जो रिटाय हो जाएगी इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ आपके इस प्रशन का उत्तर देने से पहले मेरे लिए सबसे पहले ये बताना ज़रूरी है कि ये जो सिलेक्शन प्रसीजर होता है वो किस तरीके से किया जाता है और कैसे कैसे क्या पूरा घटना करम हुआ देखिए आठ एपरल दो हजार बीस को जी एडी डिपार्टमेंट एक गौर्वर्मेंट ओर्डर नमबर 458 जेके जी एडी आफ ट्वंटी ट्वंटी जो है वो बाई ओर्डर आफ दी लेटेन्ट गवर्नर जो उस टाइम के लेटेन्ट गवर्नर थे जी सी मुर्मु साहब और उस पे साइन करते हैं चरण दीब सिंग जो एडिशनल सेक्टरी टू दा गवर्नर थे ये आठ एपरल दो हजार बीस को ये एक आपने ओर्डर निकाला गवर्नर ओर्डर वो किसलिए निकाला आपने सर्च कमेटी एक कॉंस्टिचूट की जो ये सुजेस्ट करेगी कि पैनल जो है चेर परसन जेंड के बोड़ा स्कूल एजुकेशन के लिए वो पैनल जो है उसके लिए आपने सर्च कमेटी कॉंस्टिचूट की बाइ और नमबर फोर फाइव एट और इस सर्च के जो चेर मेन रखेगे वो financehal commissioner finance department थे दूसरा principal secretary to the government school education department वो इसके member रखेगे फीर secretary to the government higher education department वो भी इसके member रखेगे फिर vice chancellor center university of jammu samba वो भी उसके member रखेगे और फिर himself member रखेगे वो वाइस चांसलर यूनिवर्स्टी आफ जमू सिरनगर जो थे उनको मेंबर रखा गया और ये कहा गया कि कमेटी जो है वो पैनल जो है उसके बारे में सब्मिट करेगी 15 दिन के अंदर-अंदर अपनी रिपोर्ट जो आप पैनल बनाएंगे वो 15 दिन के अंदर-अंदर आप उ उसके बाद क्या हुआ तीस एप्रल 2020 को सरकार ने बाई ओर्डर अफ अगें लेफ्टिजेंट गवर्नर एस सो 145 निकाला ये एस सो 145 जब निकाला तो इसमें कहा गया the government hereby extend the term of Professor Bina Pandita Chairperson Jammu and Kashmir Board of School Education for a period of two months only दो महिने की extension दी गई by SO 145 by the order of the left-hand governor GC Murmu और ये कहा गया कि आप for a period of two months only beyond her date of superannuation वीना पंडिता की जो retirement की date थी superannuation date थी वो थी 30-4-2020 तो इन्होंने ये दूसरा एक घटना कर्म शुरू हुआ फिर उसके बाद देखिए क्या होता है 22-5-2020 को सरकार जो है एक advertisement notice निकालती है और वो notice किसलिए निकाला जाता है वो notice सिर्फ इसलिए निकाला जाता है कि आपको post of chairman जमू और कश्मीर board of school education के लिए candidates जो हैं उनको बुलाना है वो apply करें और उसकी जो last date रखी गई applicants की उन्हेंने का कि आप 15 जून 2020 तक apply कर दीजिए और फिर उसके बाद हलात कुछ अच्छे नहीं थे तो उसको फिर extend किया गया 30 जून तक और उसमें क्या लिखा गया उसमें कहा गया he she should not be more than 57 years of age as on 31,3,2,020 advertisement में कहा गया कि जो candidate apply करेगा he she should not be more than 57 years of age बहुत सारे लोगों ने apply किया जम्मू यूनिवस्टी से क्रेस्टर यूनिवस्टी से और कश्मीर यूनिवस्टी से भी apply किया गया लेकिन उनको ये पता नहीं था कि आगे उनके साथ क्या होना है सबसे बड़ी मज़ेदार बाद दस साथ दो हजार बीस को S.O.213 again by order of then left student governor G.C. मुर्मू उसमें ये कहा गया the government hereby extends the term of professor Veena Pandita ex-chairperson क्या term यूज की गई ex-chairperson जम्मू एंड कश्मीर board of school education for a further period of two years beyond her extended term that is 36 2020 Veena Pandita की जो superannuation date थी वो April 30 जो थी लेकिन उसके बाद उनको extension मिली गई और extended period जो था वो 36 2020 था तो ये order जो निकला ये order निकला 10-7 2020 को 36 2020 तक already extended order था लेकिन उसके बाद 10-7 2020 को S.O.213 निकाला गया तो इसका मतलब ये हुआ कि 10 दिन का बीच में gap है 10 दिन के लिए वो चेयर परसन नहीं थी इसी लिए इन्होंने अपने order में भी लिखा एक्स चेयर परसन जम्मू एंड कश्मीर बोर्ड आफ स्कूल एजुकेशन जब एक आपका employee X हो गया आप उसको extension किस कनून के तैब दे सकते हो लेकिन आपने उन्हें extension जो है दो साल की दी और जिन जिन बच्चों ने apply किया उनके साथ बहुत बड़ी ने बे इंसाफी की गई क्यों क्योंकि उस advertisement को आपने withdraw नहीं किया आपने जो सर्च कमिटी बनाई उसके साथ भी मजाग हुआ जो credibility है selection procedure की वो ताग लगाया उसके पर question mark लग गया सर सवाल यही है कि क्या कोई काबिल नहीं था इस post के लिए आग लोग ने सर्च कमिटी भी बनाई तो यह भी वो कहेंगे कि हमें कोई काबिल मिला ही नहीं देखिए लग जी यह million dollar question है कि आपने सर्च कमिटी constitute की आपने advertisement की बच्चों ने apply किया आपने उनका interview नहीं लिया उनके साथ interaction नहीं की और आपको कहीं से phone आता है और उस phone के उपर आपने ये सारा काम किया आपको public domain में ये बताना पड़ेगा कि आप क्या जो ex-chair persons है उनको ही extension देके क्या सरकारें चलाएंगे क्या institution जो है एक आम आदमी से उपर हो गया है फोन से भी उपर हो गया है institution तबाह हो जाएंगे तो यह तो वही वैदा अपने चहितों को भी अपने चहितों को यह तो प्रम नहीं एक्सेंशन देते रहे इसका देखिए यह बहुत बड़ा जो है प्रशन चिन्य है कि आप institution जो है उनको तबाह कर रहे है at the cost of one individual अगर किसी का फोन आएगा तो आप institution तबाह करते जाएंगे सुके सर क्या आपको लगता है कि इसमें भी एक समका यह इन्हों ने अपने जिम्यदारी से हटने की कोशिश की चलिए वह रिटायर हो रहे थे और जाहिर सी बादा जब रिटायर होंगे तो वह पोस्ट रेकेंट हो जाएगी उसको फिल्टो करना ही है इन्हों ने अड़ि नहीं का इतने ज्यादा लोग हाई जो उतौरिष अनके साथ हो जाते हैं कि हाझी उनको अक्स्टेंशन पर इंस्टेंशन दी जाते है देखिए यह जो एक्स्टेंशन वाला कल्चर है यह Canal ये देश के लिए देश के इंस्ट्ट्यूशन के लिए आम लोगों के लिए एक बहुत बड़ा खतरनात किसम का एक मैसेज है कि आप अपनी जो युवा पीडी है उनको आगे नहीं लाना चाहते हो और जो लोग इन सर्विस आपको क्या-क्या बेनिफिट दिये हैं उन्होंने कैसे-कैसे आप लोग उनको प्लीज किया है ये बाते पब्लिक डोमेन में आनी चाहिए क्योंकि आप एक्स्टेंशन जो है बिना प्लीज किये नहीं दे सकते हो सर सवाल ये भी उठता है कि जिन लोगों ने इस पोस्ट के लिए प्लाई किया होगा उनके मनों बोल को कितनी ठेस पहुंची होगी वो तो सबने में आप सोच भी नहीं सकते कि क्या हमारी भ लोगों ने सबसे पहला तो उनकी जिम्मेवारी बनती है कि अगर आपके साथ इंजस्टिस हुआ है तो आपकी लड़ाई लडने के लिए कोई विदेश से नहीं आएगा आपको ही अपनी लड़ाई जो है वो लड़नी पड़ेगी अगर आप खमोश रहते हैं अगर आप सो जाते हैं तो आप आने वाली जिनरेशन के लिए एक ऐसे बीज बोरे हैं जो कांटों वाले पेड उगाएंगे और ये कांटे जो है ये पूरे देश को चुबेंगे क्या आप इंस्टिचुशन जो है एक आदमी से उपर समझते हैं क्या आपके जो सेलेक्शन प्रोसीज एक फोन पर पर ताब पर लगाया जाते हैं लेकिन लोगों क्यों ने क्यों रोओ आँगी आपको क्या लगता है देखिया अगर कोई आवाज भी उड़ाएगा तो इसका मतलब नहीं है कि अन्य कोर्य isनके को बिल्ली के गले में घैंटी बांगनी पड़े गी और कोट का द जो है वह हाई कोट्स में लगाई जा सकती हैं सवाल एक और उठते हैं कि इन्हीं पोस्ट बड़ी पोस्ट के लिए जो रिटायर होते हैं उन्हीं को क्यों एक्स्टेंशन दी जाती है एक्श्री कि यह जो जैन के बोड़ा स्कूल एजुकेशन की चेयर पर सम्ग होती हैं वो क्या-क्या benefit इन सर्विस में जो higher ups नंको दे सकते हैं तो इसके भी बड़ी घंबीरता से आपको inquiry करनी पड़ेगी कि during the service period उन्होंने किन-किन को किस-किस तरीके से क्या-क्या benefits दी Zahl नगेगा अब इसके और भी परस्तों चींगने नहीं लगेगा आपको लगता है कि इस पर इंक्वारी होनी चाहिए सर बिलकुल होनी चाहिए क्योंकि अगर आज आप इन चीजों को रोके में नहीं और ये बाद में अक्मूलेट हो जाती हैं और फिर आपको सक्त कदम उठाने पड़ते हैं झाल मैं दूसरा सके सार्व ब्रश्टाचार सिरप पैसों कांदion उता पैसे तो यह एक वर्याचार शामिल होगे क्या इसे वह ब्रश्टाचार की उस नज़र से देखा जाए यहां पर benefit दिए गए हैं वो भी अपनी एक लिमिट से बाहर देखिए अभी हमारी यूनिन टेरिट्री के ने लेफ्टिन गावर्णर साब आये हैं वो विजनरी है पुलिटिकली जो है उनकी एक इमेज है और उन्होंने आते ही इस यूनिन टेरिट्री को मैसेज दिया है कि म मैं करप्शन फ्री जो है वो यूनिन टेरिट्री बनाऊंगा यह बड़ा एक स्ट्रॉम मैसेज है तो उनको अपना काम की जो शुरुवात है जो शंकनात है इसी काम से शुरू करना चाहिए उनको देखना चाहिए कि कैसे गौर्रमेंट का आडर आठ चार दो हजार बीस को निकला जिस में गौर्रमेंट ने सर्च कमिटी कांसिचूट की फिर कैसे तीस चार दो हजार बीस को उस टाइम की जो चेयर परसन्स थी उनको दो मीने की एक्स्टेंशन दी गई फिर कैसे आपने बाइस पांच दो हजार बीस को एड़ुटीज में निका ली और फिर लोग 213 निकाला और आपने सारे सिस्टम की क्रेडिबिल्टी को कॉर्शन मार्क लगा दिया निकी एक व्यक्ति को फाइदा देने के लिए ये दो 213 वाला जो एस्वार हो है ये स्पेशल आया गया फिर देखिए ये तो स्पेशल ही लाए जाते हैं और ये बाई आर्डर अफ ल जनता जवाब चाहती है उनको आप जवाब दो क्योंकि आप सरकार में हो सरकार का काम है कि अपने लोगों को जो काम वो कर रहे हैं उनका जवाब देना पड़ेगा आप को डिक्टोरियल एक्टी चूट निए अडाप्ट कर सकते हैं आप इंस्ट्यूशन को तबाह नहीं क कि कई लोगों का फ्यूचर इन्होंने बरबाद कर दिया एक समका क्योंकि इनके मन में तो था कि अगर हम यह पोस्ट पर अपलाई करेंगे तो शायद हमारी स्लेक्शन हो जाए देखिए आपको इतना ड्रामा ही नहीं करना चाहिए अगर आपको इतना ड्रामा नहीं करना अपना हमारे गवर्नर भी तो सारे एक्स्टेंशन वाले ही आगे थे बिल्कुल तो सारी गवर्नर साफ जो जो एल जी और उनके अडवाईजर जो है वह एक्स्टेंशन पर आगे आप जो है कुछ लोगों का जो एक्सपीरियंस होता है वो भी जो है आपके लिए फाइदा देता है लेकिन हर छोटी से छोटी बात के लिए जिसके लिए आपको केंडियेट्स अवेलेबल हैं कि बिजली की समझ से आप यहीं पर देख सकते हैं कि किस तरह से बिजली आ रही है जा रही है मुझे लगते है कि ऐल जी साब को इस और भी ध्यान देना चाहिए कि आगर प्राइविटरिजेशन कर रहे हैं तो बिजली में एक संस्टेबिलेटी तो होनी चाहिए और बिजली बंद हो रही है आ रही है इस पर भी काफी प्रोग्राम पर असर पढ़ रहा है सर आखरी सवाल यह है कि क्या इस पर इंकौरी बैठेगी देखिए पहली बात तो यह है कि जो ने लेटेंट गवर्न है उन्होंने ये स्ट्रॉंग मैसेज यहां से ही देना चाहिए कि ये जो एक्स्टेंशन है इसको कैंसल करके जो सिलेक्शन प्रोशिजर एक्चुली होता है उसी को एडॉप करते हुए जस्टिस देना चाहिए एक स्ट्रॉंग मैसेज करना च चलाओगे अब लेटेन्ट गवर्नर बदल गए हैं और उनकी दूर दर्षता जो है और वो करप्शन फ्री जम्मू की यूनियन ट्रेटरि जम्मू कश्मीर की यूनियन ट्रेटरि चाहते हैं तो यहां से ही शुरुबात करनी चाहिए चलिए सर्व बहुत शुक्रिया तो जी क्यों निकाली और दूसरा यह जिन लोगों ने इस पोस्ट के लिए अपलाई किया था क्या वो इस काबिल नहीं थे कि वो जेके बोस्ट के चेयर परसन बन सके फिलाल यह जांच का विशे है कि एक व्यक्तिगत फाइदा पहुंचाने के लिए किस तरह साय जा रहे हैं अग और यह प्रोग्राम अलजी साहब की देखेंगे या उनके पास पहुंचेगा तो मुझे लगता है कि यह एक ऐसा मुद्धा है जिसे जांच की बेहत जरूरी है और इस पर जांच होनी चाहिए कि आखिर क्यों उन लोगों को दरकिनार कर दिया गया जिन्हों ने इस जिए ले नमा